कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। देखिए, बड़ी प्यारी सी और एक शानदार सी बात यहाँ पर स्क्रीन पर आप लोगों के सामने लिखी हुई है। बोला यह गया कि मान लेते हैं किस्मत में लिखे फैसले बदला नहीं करते, लेकिन ये जो लेकिन है ना, ये बड़ा शानदार है। यहाँ से आगे चीज़ें जो हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाती हैं। बोला गया है कि लेकिन फैसले तो लीजिए, क्या पता किस्मत ही बदल जाए। तो आप लोग इस तरीके की अगर एक बार को अपनी धारणा बना लेंगे कि हाँ यार ज़िंदगी में देखिए इसका कई सारी चीज़ें बोली जाती हैं, फिक्स होती हैं, किस्मत में ये लिखा है वो सब चीज़ें, पर लेकिन जब जब आप लोग अपना काम करना स्टार्ट कर देते हैं तो चीज़ें अपने आप चेंज होना स्टार्ट हो जाती है। आप लोगों के रिजल्ट जो हैं वो अपने आप बदलना स्टार्ट हो जाते हैं। और यहाँ पर हमेशा मुझे एक बड़ी ही प्यारी सी बात याद आती है कि किस्मत में जो लिखा है यार वो अलग बात है, पर लेकिन हम लोग कोशिश भी ना करें यार ये तो गलत बात है। तो ज़िंदगी में कोशिश करते रहना ही इंसान की एक तरीके से उसको एक सही राह पर ले जाने का तरीका होता है। तो कभी भी कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। आप लोगों ने ये डायलॉग भी सुना होगा और रियलिटी है, ज़िंदगी में हमेशा कोशिश करते रहना है। आप लोगों के सामने जो ये डिस्कशन अभी आने वाला है, इसमें एक छोटा सा काम आप लोगों को करना है। जैसे ही स्क्रीन पर क्वेश्चन आप लोगों को दिखेगा तो क्वेश्चन आप लोगों को अटेम्प्ट करना है और क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के बाद में आप लोगों को आंसर देखना है। ऐसा करने से क्या होगा, अगर क्वेश्चन गलत हो गया तो देखिए यहीं पर ही गलत हो जाएगा, वो एग्जाम में फिर आप लोगों का गलत नहीं होगा। और अगर सही हो गया तो अच्छी बात है, आप लोगों के अंदर और ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा। तो दोनों हाथों में लड्डू हैं, एक तरीके से एग्जाम से पहले यहीं पर गलत हो गया, एग्जाम में आप लोग सही करोगे और इसी के साथ में कॉन्फिडेंस भी आप लोग का बूस्टअप होता हुआ नजर आएगा। जैसे ही खत्म होगा पूरा डिस्कशन, क्वेश्चन गिनिएगा टोटल कितने क्वेश्चन आप लोगों ने बेसिकली अटेम्प्ट किए हैं, और एक क्वेश्चन जो है वो दो मार्क्स का है, उसके हिसाब से आप लोग जो है अपने मार्क्स देख लेना। अगर नेगेटिव मार्क्स भी आप लोगों को लगानी है तो आप लोग यहाँ पर वन बाई थ्री की नेगेटिव मार्किंग लगाना, उसके बेस पर टोटल अपने मार्क्स निकालना और फिर कमेंट बॉक्स में लिखना। तो ये पैटर्न आप लोगों को बेसिकली फॉलो कर कर चलना है। ये जो पूरा डिस्कशन होगा ये अच्छे से आप लोगों को एंजॉय करना है, क्योंकि अगर रेगुलर आप लोग Study LoveR फैमिली का पार्ट हो तो आप लोग ये सारे बेसिकली टॉपिक जो है ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और ये क्वेश्चन भी मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, तो उनके लिए तो एक तरीके का रिविजन होगा। तो आप लोग देखिएगा कितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो आप लोग सही कर रहे हैं। तो आंसर देते देते आप लोगों को साथ में आगे बढ़ना है, ठीक है। तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। I am Veer, welcome to Study Lover family. काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और रिसेंटली अभी काफी ज्यादा न्यूज में भी रहा, 2015 में UPSC में पूछा भी गया। यहाँ पर यह बात की जा रही है फोर्ट लेजर डिक्लेरेशन के बारे में। तो फोर्ट लेजर डिक्लेरेशन जो है वो रिसेंटली अभी न्यूज में भी था और फिर से न्यूज में है यहाँ पर। तो किसके साथ में यहाँ पर ये कनेक्टेड है ये आप लोगों को बताना है। आसियान के साथ में, ब्रिक के साथ में, OECD के साथ में या फिर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ में। देखिए इसीलिए मैं आप लोग को बोलता हूँ कई बार एग्जाम में क्या करते हैं, आप लोगों को फुल फॉर्म लिखी हुई नहीं मिलेगी। तो अगर आप लोग ये शॉर्ट फॉर्म आप लोग नहीं जानते हैं तो आप लोगों को और ज़्यादा बेसिकली मशक्कत उठानी पड़ेगी क्वेश्चन का आंसर देने में। इसलिए इन शॉर्ट फॉर्म के बारे में भी आप लोगों को थोड़ा थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। तो क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, फिर मैं सारी बातें आप लोगों को एक एक कर कर बताता हूँ और फिर देखिएगा आप लोगों ने क्या आंसर सही दिया है या फिर गलत है।
आंसर बताइए अब क्या है? आंसर है सही यहाँ पर बी। तो यानी कि बी का मतलब क्या हो गया यहाँ पर? आंसर है यहाँ पर ब्रिक, यानी कि ब्रिक के साथ में यहाँ पर ये कनेक्टेड है। तो इसके बारे में मैं आप लोग कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन बताता हूँ जो कि आप लोगों से डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन की फॉर्म में पूछी जाती है। सबसे पहले तो अगर हम लोग ब्रिक के बारे में बात करते हैं, इसमें स्टार्टिंग में ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना था, यानी कि चार मेंबर का ये एक ग्रुप हुआ करता था। पर लेकिन आगे चलकर यहाँ पर 2010 के अंदर यहाँ पर इसमें एक कंट्री और जुड़ गया जिसका नाम था साउथ अफ्रीका, और उसके बाद में इसका नाम ब्रिक्स हो गया, यानी कि एस और लग गया इसके अंदर में। इसको जो सबसे पहले इसका नाम जो दिया गया था वो दिया गया था जिम ओ नील के द्वारा, तो जे ओ एन आप लोग याद रखना यहाँ पर, इसके द्वारा पहला इसका नाम यहाँ पर दिया गया था। और बेसिकली सबसे पहली जो मीटिंग हुई थी इसकी हुई थी रसिया के अंदर में। आज की डेट में यहाँ पर आप लोगों को इसकी दो इंपॉर्टेंट काफी जो पार्ट देखने को मिलेंगे। एक को बोलते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसका नाम आप लोगों ने सुना होगा, जिसको कई बार ब्रिक बैंक के नाम से भी हम लोग जानते हैं। और दूसरा होता है सी आर ए, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं कंटिजेंसी रिजर्व अरेंजमेंट, यानी कि अकस्मात फंड, कभी कोई दिक्कत हो जाए तो इमीडिएटली फंड की जरूरत पड़े तो यहां से निकाल कर लाया जा सके। तो इनका गठन यहां पर किया गया। अब यहां पर जब अगर मैं बात करूं, ये तो कहीं पर आए नहीं इसमें कि फोर्ट लेजा डिक्लेरेशन क्या है, इसके बारे में तो हम लोगों ने बातें नहीं की। 2014 के अंदर में जब ब्राजील की जो सॉरी जो ब्रिक की जो समिट हुई थी यहाँ पर, तो ये ब्राजील के अंदर में हुई थी। तो ब्राजील के अंदर जो समिट हुई थी यहाँ पर, तो उस टाइम पर फोर्ट लेजा बेसिकली ये पर्टिकुलर सिटी है जहां पर ये समिट हुई थी। तो उस टाइम पर 2015 में यहाँ पर उसी समिट के बाद में यहाँ पर न्यू डेवलपमेंट बनाया गया था और वो ब्रिक की सेवंथ समिट थी। तो सेवंथ समिट में से न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है ये निकाल कर यहाँ पर लेकर आए हैं, जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है वो सेवंथ समिट में से निकाल के लेकर आया और वो समिट जो हुई थी वो ब्राजील के अंदर हुई थी। तो यहां से इसलिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर कोई आप लोगों से पूछ ले कि न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है यहाँ पर अगर इसके बारे में बात करें तो इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, तो याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को शंघाई के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि चाइना के अंदर है। तो इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोगों को याद रखनी है। अब एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछूंगा, अभी रिसेंटली यहाँ कहां पर इसकी मीटिंग हुई है आप लोगों को ये बताना है ब्राजील की, इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। तो ये बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। जितनी कहानी मैंने अभी आप लोगों को बताई है, अगर वो भी आप लोगों ने ध्यान से सुनी होगी तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग आसानी से कर पाओगे। बोला गया कि आप लोगों को यहाँ पर स्टेटमेंट देखनी है और ये बताना है कि ब्रिक डेवलपमेंट बैंक यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है, ये आप लोगों को बताना है। बोला गया कि यहाँ पर जो ब्रिक है, यहाँ पर ब्रिक लीडर के द्वारा यहाँ पर फिफ्थ जो ब्रिक समिट हुई थी जो कि डरबन साउथ अफ्रीका के अंदर हुई थी 2013 में, वहां पर बोला गया कि ऐसा कोई बैंक हम लोग बनाने वाले हैं। ये जो लॉन्च किया गया 2015 में किया गया और ये सातवीं ब्रिक समिट देखने को मिली फोर्ट लेजा ब्राजील के अंदर में। तो सही स्टेटमेंट यहाँ पर क्या है? ए में बोला गया वन, बी में बोला गया टू, सी में बोला गया बोथ और डी में बोला गया नन ऑफ द अबव। तो सही आंसर क्या है यहाँ पर? ए बी सी या फिर डी। तो इसको आप लोगों को अटेम्प्ट करना है और सही आंसर बताना है। तो सही आंसर बताइए, उसके बाद में एक्सप्लेनेशन देखना। तो सही आंसर क्या है? वो है यहाँ पर ए।
एक ऐसे है यहाँ पर, अब इसका एक्सप्लेनेशन मैं आप लोगों को देता हूँ। सबसे पहले तो ब्रिक की जो समिट हुई थी पांचवें नंबर की, यहाँ पर ये डरबन में हुई थी साउथ अफ्रीका में, तो बोला गया था कि यहाँ ऐसा कुछ होना चाहिए, उसके ऊपर ये एग्रीड हो गए थे, ठीक है। पर लेकिन अगर बात करें यहाँ पर जो रियलिटी में जो यहाँ पर साइन की गई थी वो फिर की गई थी यहाँ पर आप लोगों के सामने, जो कि सिक्स समिट यहाँ पर देखने को मिली थी फोर्ट लेजा ब्राजील के अंदर में। पर लेकिन सेवंथ सेमथ जो समिट हुई थी 2015 में, वहां से इसको फोर्स में लाया गया था। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है यहाँ पर अगर उसके बारे में बात करें तो ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो कि सेवंथ समिट से निकल कर आया है। बात की जा रही है यहाँ पर लॉन्च करने की, यानी कि फोर्स में लाने की, तो यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो तीनों में से आप लोगों को देखने को मिलेगा तो कंफ्यूजन आप लोगों को एग्जाम में बन सकता है। तो याद रखना 2013 में यहाँ पर बोला गया था कि यहाँ ऐसा कुछ करने वाले हैं, 2014 में यहाँ पर ऐसा कुछ बनाया गया, पर लेकिन बनाने के बाद में भी रख लिया ठंडे बस्ते में, और फिर इसको सातवीं समिट के अंदर में इसको लॉन्च किया गया 2015 में। तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है, ठीक है। तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, अगर कंफ्यूजन होगा तो फिर गलत बात है, ठीक है। तो कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखना है, ओके। तो यहाँ पर ये याद रखना, इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन थी। आगे चलते हैं। एक और क्वेश्चन यहाँ पर छोटा सा, अगर कल को कोई क्वेश्चन पूछ ले कि ब्रिक न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है वो कहां पर सिचुएटेड है, तो बीजिंग, इसी के साथ में मॉस्को, केपटाउन या फिर संघाई। तो अभी मैंने डिटेल में डिस्कस किया, ये संघाई के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि काफी इंपॉर्टेंट और शानदार एरिया है, जिसके अंदर यहाँ पर एक चाइना के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। अच्छा, all India invest sorry all India Asia अगर बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में अगर आप लोगों से बात करें, उसका हेडक्वार्टर आप लोगों को कहां पर देखने को मिलता है, ये क्वेश्चन आप लोग बताइए। एक और छोटा सा क्वेश्चन यहाँ पर, पूरा टॉपिक ही क्वेश्चन के थ्रू आप लोगों को कवर हो जाएगा। साउथ अफ्रीका जो है, ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना के बाद में साउथ अफ्रीका कब ऐड किया गया था, जब यहाँ पर ये ब्रिक्स हुआ था, 2010, 2000, सॉरी 2008, 2009, 2010 या फिर 2011। तो मैंने अभी डिटेल में आप लोगों को यहाँ पर बताया कि 2010 में यहाँ पर इसको इंक्लूड किया गया था, इसके स्टार्टिंग में ब्रिक बोला जाता था और जिम ओ'नील के द्वारा यहाँ पर ये टर्म बनाया गया था, और यहाँ से आप लोगों को देखने को मिलेगा न्यू डेवलपमेंट और कंटिजेंसी रिजर्व जो निकल कर आए। तो ये इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन हो गई, तो आंसर इसका यहां से सी हो गया। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होगा और थोड़ा डिफरेंट भी होगा, और ऐसे यहाँ से क्वेश्चन बनने के चांसेस भी आप लोगों के हो जाते हैं। बोला गया है कि यहाँ पर कि where will be the first regional office, जो एक तरीके से ऑफिस जो BRIC new development bank setup, ठीक है, तो कहां पर सेटअप किया गया, तो ये आप लोगों को बताना है। तो New Delhi, Johannesburg South Africa, Brazil या फिर चाइना। सही आंसर यहाँ पर क्या है, तो सही आंसर है यहाँ पर इसका B, basically Johannesburg South Africa. तो फर्स्ट रीजनल ऑफिस जो था यहाँ पर जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में, सेकंड रीजनल ऑफिस तो था इसका ब्राजील के अंदर में, और अभी थर्ड रीजनल ऑफिस जो है आप लोगों का जो इंडिया के अंदर पहला रीजनल ऑफिस होगा, ठीक है, तो ये याद रखिएगा ये है GIFT, ठीक है। तो जो गिफ्ट सिटी है हमारी कंट्री में गुजरात के अंदर में, तो वहां पर बेसिकली ये ओपन किया जा रहा है, ठीक है। तो इंडिया के अंदर फर्स्ट रीजनल ऑफिस आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा न्यू डेवलपमेंट बैंक का। तो यहाँ से आप लोगों के लिए क्वेश्चन बनने के चांसेस बन सकते हैं। और अगर आप लोग गुजरात के अंदर रहते हैं और आप लोग State PSC की तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर आप लोगों से अलग से क्वेश्चन ये बन सकता है। तो इस तरीके से आप लोग इसको कनेक्ट करके चलिएगा, ठीक है।
एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन वैसे यहाँ पर है, फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे यहाँ पर ब्रिक जो न्यू डेवलपमेंट बैंक के, तो अरविंद पनगरिया या अमिताभ कांत, विवेक डुबराय या फिर यहाँ पर के वी कामत, ठीक है। तो विवेक डुबरे या फिर के वी कामत, इनका नाम आप लोगों को पता होना चाहिए, सारी की सारी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। वैसे इस क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को बताऊंगा, बाकी के जो तीन बचेंगे उनको जाकर आप लोगों को देखना है वो किस किस फील्ड से रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर सही क्या है, यहाँ पर आंसर सही है डी। तो के वी कामत साहब जो है वो इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, ये आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए। और ये 2015 में यहाँ पर इसके प्रेसिडेंट बने थे, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और अभी न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में कुछ और बेसिक बातें कोई आप लोगों से पूछे, सितंबर 2021 में Bangladesh, United Arab Emirates and Uruguay, यहाँ पर ये तीन कंट्री और मिल गई यहाँ पर। यानी कि पहले आप लोगों को पता है पांच कंट्री थी यहाँ पर, जो basically China, China, Russia, India, ये ब्राजील, साउथ अफ्रीका। अभी यहाँ पर तीन कंट्री ये जुड़ गई तो पांच और तीन आठ हो गए यहाँ पर, ठीक है, 2021 में सितंबर के महीने में। पर लेकिन यहाँ पर 2021 में फिर आगे चलकर इजिप्ट भी एक मेंबर बन गया, तो आज की डेट में नौ मेंबर आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। तो ये बात की जा रही है न्यू डेवलपमेंट बैंक की, और न्यू डेवलपमेंट बैंक को यूनाइटेड नेशन के अंदर अभी यहाँ पर ऑब्जर्वर का भी स्टेटस दिया गया है। तो इसके बारे में यह बेसिक इंफॉर्मेशन जो कि क्वेश्चन की फॉर्म में आप लोगों से पूछ ली जाती है कई बार। न्यू डेवलपमेंट बैंक को अगर आप लोग बात करें, इसमें शेयर पूछ लेगी किस किस के कितने शेयर हैं या फिर इंडिया के कितने शेयर हैं यहाँ पर, तो 15, 12, इसी के साथ में 20 या फिर 18, सही आंसर क्या होगा, ए बी सी या फिर डी। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो सही आंसर है यहाँ पर इसका सी, क्योंकि सबके 20-20% शेयर आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इक्वल शेयर इक्वल वोट यहाँ पर बेसिकली अधिकार दे रखा है। ये वर्ल्ड बैंक आईएमएफ की तरीके से आप लोगों आईएमएफ की तरीके से यहाँ पर काम करता हुआ नहीं नजर आएगा, जिसमें जिसका जितना पैसा देगा उतना ही ज्यादा उसके शेयर हैं, तो ऐसा यहाँ पर नहीं देखने को मिलता। तो ये इसकी एक अच्छी बात है, इसीलिए यहाँ पर इसको प्रोग्रेसिव भी बोला जा रहा है एज कंपेयर टू जो यहाँ पर जो पुराने इंस्टीट्यूट हो चुके हैं, और उसके साथ में कंपेयर कर कर कई बार यहाँ पर इसके बारे में बातें भी की जाती हैं। तो इसकी ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, UPSC में 2015 में एक क्वेश्चन पूछा गया और यहाँ पर बात कर दिया जा रही है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी के बारे में। ये जो कमेटी है ये हमेशा न्यूज में रहती है जब जीएम क्रॉप के बारे में यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के बारे में बात करते हैं, तो इस तरीके की बातें आप लोगों से पूछ ली जाती है और ये काफी ज्यादा न्यूज में भी थी उस टाइम पर। तो ये किसके अंडर में आती है? Food safety and standard authority act जो है 2006 का, geographical indication of goods registration and protection act है 1999 का, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का, या फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 का। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है? ए बी सी एफ डी। आप लोग इसको अटेम्प्ट करो, उसके बाद में आंसर देखेगा, देखता हूं कौन सही आंसर देता है। सही आंसर क्या है? आंसर अटेम्प्ट कर लिया, सही आंसर यहाँ पर इसका सी। समझ लेते हैं कैसे, इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बता देता हूं, कल को क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी है यहाँ पर, ये बेसिकली एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी वो बॉडी होती है जो पार्लियामेंट में कानून पास कर कर बनाई जाती है, और ये इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि 1986 में यहाँ पर लाया गया था।
तो 1986 का इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है, उसके तहत यहाँ पर ये कमेटी बनाई जाती है। ये जो है बेसिकली इसका रीनेम किया गया 2010 में और इसको जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी नाम दिया गया। अगर बात करें मिनिस्ट्री कौन सी है, तो सीधी सीधी बात है यहाँ पर जो बात की जा रही है एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, तो ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आएगा, तो ministry of environment forest and climate change के अंदर ये आप लोगों को फंक्शन करती हुई नजर आएगी। कोई भी यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर काम करना है, मैन्युफैक्चर करना है, स्टोर करना है, इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है, कोई भी हजार्स जो भी यहाँ पर हमारी कंट्री में जेनेटिकली इंजीनियरिंग से रिलेटेड है यहाँ पर, उसके बारे में यहाँ पर बात की जाती है। कमेटी जो है वो चेयर की जाती है स्पेशल सेक्रेटरी या फिर एडिशनल सेक्रेटरी जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जो environment forest and climate change के, इसके अंदर मेंबर आप लोग कई सारे देखने को मिलेंगे, जैसे ministry of industrial development, department of biotechnology या डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक, इसके मेंबर आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। क्योंकि जब भी हम लोग जेनेटिकली मॉडिफाइड कोई भी ऐसा क्रॉप, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं तो सोसाइटी पर लार्ज स्केल पर इंपैक्ट डालता है। तो इसलिए यहाँ पर उसके ऊपर पूरा फोकस देना है कि सोसाइटी पर किस तरीके से इंपैक्ट डाल रहे हैं। अगर नेगेटिव है तो उसको उसी तरीके से कंट्रोल करना है, अगर पॉजिटिव है तो उसको अप्रिशिएट करना है और अच्छे लेवल पर लेकर जाना है। तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है यहाँ पर इसी से रिलेटेड फिर से 2017 में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया। UPSC का फेवरेट टॉपिक रहता है, खासकर साइंस के ऐसे टॉपिक जब आप लोग बात करते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है जीनोम सीक्वेंसिंग के बारे में। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया UPSC के द्वारा। जीनोम सीक्वेंसिंग यानी कि जब जीनोम को सीक्वेंस किया जाता है, आप लोगों ने कई बार सुना होगा एक बच्चे को एड्स की बीमारी है, उसके पेरेंट्स से यहाँ पर उसको एड्स की बीमारी लग गई, यानी कि एक तरीके से जेनेटिकली कोई ऐसी बीमारी चली हुई आ रही है जो पेरेंट्स को थी और वो बच्चों को भी लग गई। तो ऐसी बीमारी जो रहती है उसको जेनेटिक इफेक्ट में यहाँ पर डालते चले जाते हैं और पीढ़ी दर पीढ़ी वो बीमारी चलती जाती है। आप लोगों ने कई बार सुना होगा इस इंसान के जो है सर में दर्द रहता है, उनके सब घर वालों के सर में दर्द रहता है, किसी को गैस की प्रॉब्लम होती है, घर में सबको गैस की प्रॉब्लम चल रही है। तो कई सारे ऐसे इश्यूज आप लोगों को देखने को मिलते हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो यहाँ पर ये एक ऐसी उभरती हुई टेक्नोलॉजी है जो कि आगे भी यहाँ पर यूज होगी। तो इसलिए जब भी कोई ऐसा आप लोगों को यहाँ पर लिखा हुआ कोई ऐसा एक टेक्नोलॉजी के बारे में बात करेंगे तो वो कहीं पर भी कंफर्म नहीं होंगे। कैन शब्द यूज करते हुए आप लोगों को यूज नजर आएंगे एग्जाम में भी। तो बोला गया कि जो जीनोम सीक्वेंसिंग है वो कैन बी यूज्ड, यानी कि हो सकती है। तो हो, होने को तो कुछ भी हो सकता है। पहले धरती पर चला करती थी ट्रेन, आज के डेट में बेसिकली जमीन के अंदर और पानी में भी चल रही है, तो कुछ भी हो सकता है। तो इसलिए यहाँ पर कोई भी कैन वाली स्टेटमेंट जो रहती है ना इस तरीके की, वो मैक्सिमम टाइम साइंस की जो रहती है वो आप लोगों की सही देखने को मिलेगी। तो ये थोड़ी सी एक टेक्निक बता रहा हूँ जो कि एग्जाम में आप लोग यूज कर सकते हैं। जो टेक्निक है वो हेल्प करती है रिड्यूस करने में time required develop a new variety of crop plants. जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। अगर नॉर्मल बात करें आप लोग तो नई वेरायटी आपको क्रॉप प्लांट की बनाओगे तो हेल्प करेगी उसमें जो भी नई साइंस और टेक्नोलॉजी आएगी निकल कर। It can be use to decipher the host pathogen relationship in the crops, यानी कि जो भी यहाँ पर आप लोग रोग के जो रोगाणु होते हैं उनको समझने में हेल्प करता है, उनका क्या रिलेशन है क्रॉप के साथ में। और फिर हम लोग कोई नई क्रॉप बनाते हैं जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप की कैटेगरी में आती है, और उसमें जो कीट पतंगे पहले वाली जो फसल थी उसको नुकसान पहुंचाते थे, उसको बर्बाद करते थे, अब नए वाली जो फसल आएगी उसको ये बर्बाद नहीं कर पाएंगे, उसके साथ में यहाँ पर सामने नहीं टिक पाएंगे। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछा गया है। ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया ओनली टू, मतलब टू और थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव।
तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा, A B C F D, ये आप लोग को बताना है। सही आंसर क्या यहाँ पर, सही आंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा डी, यानी कि सारी की सारी स्टेटमेंट सही है। वैसे क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते मैंने आंसर दे दिया था, क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूं कि एग्जाम में अच्छे से आप लोग एग्जाम को अच्छे से, उन्हें कहते हैं अच्छे से एग्जाम की कमर तोड़ कर आए, वो वाला फंडा आप लोग का बेसिकली होना चाहिए, क्योंकि अच्छे से चीजें समझेंगे तभी एग्जाम में आप लोग क्वेश्चन भी अटेम्प्ट कर पाएंगे। जीएम क्रॉप वाली बहुत सारी चीजें न्यूज थी 2015, 16, 17 इस टाइम पर, तो इसलिए कई सारे क्वेश्चन UPSC के द्वारा कंटिन्यूअसली यहाँ पर आप लोगों से पूछे गए हैं। 2018 में क्वेश्चन बना यहाँ पर जीएम क्रॉप मस्टर्ड के बारे में, तो यहाँ से भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिया गया है। और यहाँ पर ये काफी ज्यादा न्यूज में था, उस टाइम पर मैंने डिस्कशन किया था, आप लोगों को बताया था कि यहाँ पर ये इसकी वजह से काफी ज्यादा न्यूज में था, जो पंजाब यूनिवर्सिटी यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर ये रियलिटी में पंजाब यूनिवर्सिटी नहीं थी। और मैंने उस टाइम भी आप लोगों को बताया था, अगर आप लोगों को ये पता है ना, देखिए एग्जामिनर क्या करता है मैं आप लोगों को समझा दूं एक बार। जब भी आप लोग एग्जामिनेशन हॉल में बैठते हैं ना, वो आप लोगों से एक्सपेक्ट नहीं करता है कि आप लोगों को टेक्नोलॉजिकल चीजें पता होंगी कि हाँ आप लोग क्या करेंगे कि क्रॉस इनका वो करेंगे कुछ ऐसा, फिर उससे चीजें बन के आएंगी, वो ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं करता है आप लोगों से, ठीक है। तो यहाँ पर वही काम उसने किया है। बात यह है जीएम मस्टर्ड है, वो बोला जा रहा है उसके जीन जो है सोइल बैक्टीरियम, ये basically give the plant the property of the एक pest resistance to wide variety of the pest, यानी कि एक तरीके से जो भी पेस्ट रहता है, कीड़ा रहता है, उसके खिलाफ रेजिस्टेंस का काम यहाँ पर करेंगे। मान लीजिए किसी को नहीं पता है, उसने नहीं पढ़ी साइंस, भाई साहब एक नॉर्मल बंदा है, ठीक है, उसको साइंस में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है, पर उसको ये तो पता होना चाहिए ना कि इशू क्या चल रहा है। तो उसने अगर उसको ये पता है कि ये जो इशू चल रहा है ये इशू पंजाब का नहीं है, दिल्ली यूनिवर्सिटी का है, अगर उसको ये ओनली इशू पता है पूरे टॉपिक के अंदर से और उसको कुछ नहीं पता है पूरे टॉपिक के अंदर में, तो आप लोग समझ सकते हैं उसको ये इशू पता है तो इसका मतलब ये है यहाँ पर पंजाब यूनिवर्सिटी लिखा है, तो सारी की सारी स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गई और आंसर आप लोग का बी हो गया। तो ऐसे UPSC आप लोगों के दिमाग के साथ में खेलती है, इसीलिए UPSC जो है mother of all the exam बोला जाता है, वो आप लोगों से प्रीलिम से ही खेलना स्टार्ट कर देती है, मेंस में खेलती है, फिर इंटरव्यू में खेलती है, तब जाकर एक ऑफिसर बनाती है और उसको पता है कि इस तरीके से ऑफिसर चुना जाएगा वही समस्याओं को हैंडल कर पाएगा, वरना रोने बैठ जाएगा। तो आप लोगों को हर एक लेवल पर मेंटली आप लोगों को यहाँ पर बेसिकली चेकअप किया जाता है UPSC के द्वारा। तो समझ सकते हैं आप लोग यहाँ पर, तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। क्रॉस पोलिनेशन के बारे में आप लोगों को नहीं पता है कैसे क्या क्या चीजें हैं, नहीं मांग रहे हैं वो तुमसे बेसिकली पीएचडी करनी है, पर ये तो जानो कि चल क्या रहा है, टॉपिक क्या है, इसके बारे में तो आप लोगों को याद होना चाहिए। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं। तो आंसर क्या हो गया, आंसर इसका बी हो गया। मैंने बोला था आप लोगों को ये टॉपिक काफी ज्यादा न्यूज में था, 2019 में भी इससे क्वेश्चन पूछा गया आप लोगों से। तो बात की जा रही है यहाँ पर C S Cas nine protein के बारे में, तो ये क्या है, तो इसके ऊपर आप लोगों को पता है नोबेल प्राइज ही मिल चुका है बेसिकली इस फील्ड में। तो यहाँ पर बोला जा रहा है एक मोलिकुलर सीजर है जो कि यूज की जाती है टारगेटेड जीन को एडिट करने में या फिर कट करने के लिए, ठीक है। बायोसेंसर है जो कि यूज कहता है एक्यूरेट डिटेक्ट करने में पैथोजन को इन द पेशेंट, ठीक है। इसी के साथ में जीन है जो कि एक तरीके से जो बोला गया a gene that makes the plant pest resistance, बोला गया यहाँ पर एक तरीके से हर्बिसाइडल जो सब्सटेंस है जो कि एक तरीके से यहाँ पर सिंथेसाइज करता है in the genetically modified crop, ठीक है। तो सिंथेसिस की बात की जा रही है यहाँ पर, पर लेकिन रियलिटी में आप लोगों को अगर पता होगा इसके बारे में बेसिक चीजें भी अगर आप लोगों ने पढ़ रखी है तो आप लोगों को ये भी मैंने डिटेल में पढ़ाया था यहाँ पर। नॉर्मली जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के बारे में आप लोगों को मैंने पढ़ाया। तो यहाँ पर जब बात करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड चीज के बारे में और जीन एडिटिंग के बारे में, तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर ये बताया कि ये जो सीजर है ये यूज की जाती है कट करने के लिए। जेनेटिकली मॉडिफाइड का मतलब क्या होता है, जब कोई आप लोग मान लीजिए यहाँ पर एक पर्टिकुलर इस तरीके से कोई एक जीन बना हुआ है, ठीक है, तो उसका ये पोर्शन कट कर कर आप लोग बाहर से ऐड कर दे तो इसको जेनेटिकली मॉडिफाइड कर दिया, इसका जीन ही मॉडिफाइड कर दिया आप लोगों ने, ठीक है। तो इसको इसलिए जेनेटिकली मॉडिफाइड बोलते हैं क्योंकि बाहर का पार्ट इसमें जोड़ दे कोई लाकर। पर लेकिन जीन एडिटिंग का मतलब क्या होता है, एडिटिंग का मतलब क्या होता है कि अगर ऐसा कोई पोर्शन आप लोग लेकर आ रहे हैं तो आप लोग क्या कर रहे हैं, उसको एडिट करके यहाँ पर इन दोनों को जोड़ दे रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये नीचे वाले जुड़ गए, पर लेकिन ये खत्म हो गया, कोई बाहर की चीजें ऐड नहीं की, तो उसको बोलते हैं जीन एडिटिंग। तो ये जो सारे काम किए जाते हैं यहाँ पर ये पर्टिकुलर सीजर से किए जाते हैं। तो यहाँ पर ये एक तरीके से सीजर है जो कि जीन एडिटिंग का काम करती है। तो ये ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बनते हैं। तो आप लोगों को वो नहीं बोल रहे हैं कि आप लोग जीन एडिटिंग करके दिखाओ, पर ये तो पता होना चाहिए कोई इंस्ट्रूमेंट यहाँ पर यूज में है जिसको आगे चलकर नोबेल प्राइज भी मिल रहा है, काफी ज्यादा न्यूज में है, तो आगे भी क्वेश्चन बन सकते हैं। इसीलिए मैंने आप लोगों को बोला है कम से कम हमेशा दो साल के आप लोग नोबेल प्राइज कवर करके जाओ, जिस भी साल की आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, एटलीस्ट दो साल के नोबेल प्राइज। और हर साल के नोबेल प्राइज की वीडियो जो है वो आप लोग एस एल वी चैनल पर मिल जाती है। लास्ट टू ईयर के कम से कम आप लोगों को कवर करके जाना है, तो कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक ऐसा ही क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनाने की कोशिश की गई जैसा UPSC में पूछे जाते हैं। यहाँ पर बात की जा रही है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी के बारे में। अगर आप लोगों को यहाँ पर इसके फंक्शन नहीं पता है तो भी आप लोग क्वेश्चन का आंसर कैसे दे सकते हैं यहाँ पर। तो आप लोग देखते हैं यहाँ पर बोला गया ये स्टेब्लिश की जाती है ministry of agriculture and farmer welfare के अंदर में। बाकी आगे बात की जा रही है कि लार्ज स्केल पर हजार जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या रिकॉम्बिनेंट है तो उनकी अपेक्स जो बॉडी है उसको अप्रूवल देने के लिए रेस्पॉन्सिबल है प्रपोजल के लिए, जो कि जेनेटिकली इंजीनियरिंग ऑर्गेनिज्म या प्रोडक्ट इंक्लूड किए जाते हैं एक्सपेरिमेंटल फील्ड के अंदर में, तो यहाँ से अप्रूवल लेते हैं। इसके बारे में अगर आप लोग कुछ भी नहीं पता है, ठीक है, आप लोगों को ये पता है किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, तो आप लोग क्वेश्चन का आंसर आप लोग यहाँ पर कर दोगे, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देखते हैं कि पता है यहाँ पर ये जो ऑप्शन है यहाँ पर ये गलत है, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगी ministry of environment forest and climate change और इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो 1986 का है उसके हिसाब से इसको स्टैब्लिश किया गया था। तो ये सारे काम करती है यहाँ पर नजर आती है। तो ये अकेली स्टेटमेंट आप लोगों को पता है गलत दे रखी है, तो यहाँ पर आंसर आप लोगों का निकल के आ गया, आंसर हो गया यहाँ पर बी। तो इसलिए कहता हूँ थोड़ा सा बेसिक इन्फॉर्मेशन अगर आप लोग कर कर जाते हैं तो UPSC आप लोग की बेसिक नॉलेज चेक करती है, वो आप लोग को ये नहीं बोलती कि आप लोग साइंटिस्ट बन जाओ उनके सामने। तो एटलीस्ट बेसिक नॉलेज आप लोगों को कंप्लीट कर कर जाना ही जाना है, ठीक है। अगर नहीं यकीन आ रहा आप लोगों को UPSC कॉमन सेंस के क्वेश्चन पूछती है तो ये लो 2018 में UPSC ने कॉमन सेंस का क्वेश्चन पूछा यहाँ पर, और ये सोइल के बारे में जो मिट्टी होती है, तो मिट्टी के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया और बिल्कुल कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। अगर आप लोगों ने आसपास की चीजें नोटिस की होगी तो ये क्वेश्चन आप लोग आराम से क्लियर कर देंगे।
बोला गया कि हाई कंटेंट जो organic matter in the soil drastically reduce its mat इस जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, यानी कि जो आप लोगों के आसपास में जो भी मिट्टी रहती है उसमें जो ऑर्गेनिक मैटर रहता है, मान लीजिए उसके अंदर घास फूस पत्तियां जो हैं वो उसके अंदर हैं जो मिट्टी के अंदर में, तो उसकी वजह से उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो है वो खत्म हो जाती है और वहां पर वो काफी कम रिड्यूस हो जाती है, यानी कि वो पानी को अपने अंदर होल्ड नहीं कर पाती है मिट्टी, ये बोला गया है। आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में, आप लोग बताइए। चलिए, आप लोगों ने एक तो ऐसी मिट्टी देखी है जो कि बिल्कुल एक तरीके से मिट्टी है, उसके अंदर जरा सा भी कुछ भी नहीं मिला है ना, उसके साथ घास पत्ते कुछ नहीं मिला है उसके अंदर, वो वाली मिट्टी ज़्यादा जल्दी सूख जाएगी या फिर वो वाली मिट्टी ज़्यादा जल्दी सूखेगी जो कि अंदर घास फूस मिट्टी मिल, घास फूस पत्ते वगैरह मिले हुए सूखे, वो ज़्यादा जल्दी सूखेगी। तो आप लोग देखना इसको, ये वाली मिट्टी जल्दी सूखती नजर आएगी। तो इस वाली मिट्टी की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा है। दलदली आप लोगों ने दलदल के बारे में सुना होगा, उसमें क्या रहता है, मिट्टी तो रहती है, मिट्टी के अंदर घास फूस फंसा रहता है, तो उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है। मूवीज में भी आप लोगों ने कई बार ये चीज़ें देखी होंगी। तो यहाँ से ये रिड्यूस नहीं होती है, ये बेसिकली बढ़ जाती है। अगर ये स्टेटमेंट आप लोगों को अकेली पता है ना, तो भाई साहब कुछ भी नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर आप लोग देकर आ जाओगे। क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर सी है। आप लोगों को नहीं पता है सोइल जो है वो बेसिकली एनी रोल सल्फर जो है वो साइकिल क्या प्ले करती है, साइंटिफिक है, नहीं पता है यार हमको इसके बारे में, पर एक स्टेटमेंट आप लोग ऐसा दे देंगे जिसके बेस पर आप लोग काम निकाल कर ले जाओगे। तो ये कहते हैं कॉमन सेंस को यूज करना। ये नॉर्मली आप लोग जो है इस तरीके के जो जनरल साइंस के क्वेश्चन बनते हैं ये प्रैक्टिकलिटी से ज्यादा पूछे जाते हैं आप लोगों से, तो इसलिए ऐसी चीजें आप लोगों को प्रैक्टिस करने से ही आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी लेकर आती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन 2018 में The Hindu newspaper से निकालकर UPSC लेकर आई थी। ये The Hindu newspaper के अंदर काफी डिटेल में कवर किया गया था। और ये जो है बेसिकली क्या था, यहाँ पर बात की जा रही थी प्रोस, बेसिकली बात की जा रही थी प्रोस्पिस जूलीफ्लोरा। तो ये नामक एक आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये एक प्लांट है। और जो न्यूज में भी था, बोला गया क्यों न्यूज में था यहाँ पर ये, तो बोला गया यहाँ पर बेसिकली ये एक तरीके से वाइडली यूज किया जाता है कॉस्मेटिक के अंदर, इसलिए न्यूज में था। इसकी वजह से रिड्यूस हो जाती है बायोडाइवर्सिटी इन द एरिया जहां पर ये बढ़ता है, इसलिए न्यूज में था। ये यूज किया जाता है सिंथेसिस ऑफ द पेस्टिसाइड, तो पेस्टिसाइड जो है कीटनाशक को बेसिकली बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, या फिर कोई भी सही नहीं है। तो एक तो स्टेटमेंट आप लोगों से वैसे ही खत्म कर दी, तो आप लोगों का आधा भार कर दिया, मतलब वन बाई थर्ड भार खत्म कर दिया आप लोगों का, ऐसा वन बाई फोर्थ भार आप लोग खत्म कर दिया, वन बाई अब यहाँ पर आप लोगों को थ्री बाई फोर्थ में आप लोगों को अपना काम करना है, तो यानी कि आप लोगों का एक चौथा हिस्सा खत्म कर दिया। ये बेसिकली न्यूज में था काफी ज्यादा, क्योंकि जिस एरिया में ये पौधा उगाया जाता है, ठीक है, तो ये आसपास वाले पौधों पर चिपक जाता है, उसके ऊपर मतलब एक तरीके से उनकी जो लोकल एरिया की जो वैरायटी है वो खत्म करना स्टार्ट कर देता है, तो रिड्यूस कर देता है बायोडाइवर्सिटी। और इसकी वजह से केरला में केरला गवर्नमेंट के द्वारा कई सारे स्टेप उठाए गए थे कि लोकल एरिया में काफी सारी दिक्कतें यहाँ पर ये क्रिएट करा था ये पौधा। तो ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। तो न्यूज़पेपर पढ़ना आप लोगों की कॉमन सेंस डेवलप करता है और उसके बेस पर आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में अच्छे से क्लियर कर पाओगे। तो आंसर यहाँ पर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर इसका बी हो गया। तो इसलिए बोला जाता है कि न्यूज जो है वो आप लोगों को रेगुलर सुननी चाहिए, उसमें कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए, तभी आप लोग क्वेश्चन को अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे और एग्जाम में सोल्यूशन निकाल पाओगे।
ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आर्ट एंड कल्चर के अंदर आप लोगों के लिए बन सकते हैं। यहाँ पर बेसिकली हिंदुस्तानी म्यूजिक के बारे में बात की जा रही है। बोला गया हिंदुस्तानी म्यूजिक जो है वो इंडिजिनसली है, यानी कि एक तरीके से हमारा खुद का स्वदेशी है। इसके अंदर छह मेजर राग आप लोगों को देखने को मिलते हैं। ये जो है इसके अंदर इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है तबला, सितार और संतूर। तो यहाँ पर क्या सही आंसर है? ए में बोला गया है वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबव। तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा? ए बी सी एफ डी। अगर कोई आप लोगों से पूछे तो ये आप लोग को बताना है। तो आंसर इस तरीके से देखते हैं ताकि यहाँ पर टॉपिक ही आप लोगों का लगभग कवर हो जाए और आप लोगों से कोई कर्नाटिक या फिर हिंदुस्तानी म्यूजिक में डिफरेंस पूछने लगे या फिर अलग अलग भी क्वेश्चन पूछने लगे तो पूरा टॉपिक आप लोगों का तैयार हो जाए। तो कर्नाटिक और हिंदुस्तानी म्यूजिक में ध्यान रखिएगा, इसमें टोटल बहत्तर राग होते हैं, इसमें ओनली छह राग होते हैं, ठीक है। तो बारह छिक बहत्तर यानी कि बारह गुना बड़ा होता है कर्नाटिक म्यूजिक अगर बात करें हिंदुस्तानी म्यूजिक से। इसके अंदर वीणा, इसी के साथ में मृदंगम, इसी के साथ में मैंडोलिन, ये इसके अंदर यूज किया जाता है जो कि इंस्ट्रूमेंट है। यहाँ तबला, सारंगी, सितार और संतूर यूज किया जाता है। ये जो है कंप्लीटली आप लोगों को इंडिजिनस देखने को मिलेगा, यानी कि भारत में इसका पूरा आविष्कार हुआ है। ये अफगान और पर्शियन अरब के साथ में आप लोग इसको मिक्स कर कर देख सकते हैं, यानी कि बाहर से जो भी लोग आए उनके द्वारा मिक्स कर कर काम किया गया। नाम हिंदुस्तानी है पर लेकिन पर्टिकुलरली आप लोग इसको कंप्लीटली इंडिजिनस नहीं बोल सकते हैं। ओनली वन पर्टिकुलर जो है स्टाइल इसके अंदर सिंगिंग का आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अंदर कई स्टाइल, क्योंकि कई सारे इसमें आप लोगों को इंक्लूडेड चीजें देखने को मिलेगी। फ्रीडम ऑफ एक तरीके से इंप्रोवाइज है, यहाँ पर आप लोग इंप्रोवाइज कर सकते हैं, फ्रीडम है उसकी पर, लेकिन यहाँ पर स्कोप ऑफ वेरिएशन यानी कि एक तरीके से वेरिएशन भी कर सकते हैं और इंप्रोवाइज भी कर सकते हैं, क्योंकि एक चीज से नहीं बना है, कई सारों से मिलकर बना हुआ है। इसमें जो है basically both have equal importance, more importance to the basically vocal music. तो यहाँ पर वोकल म्यूजिक को यहाँ पर ज्यादा इंपॉर्टेंट दी गई है, ठीक है। तो अगर आप लोग कोई कंफ्यूजन हो तो कोई भी कंफ्यूजन आप लोग का दूर होना जाना चाहिए यहाँ पर। तो बेसिकली ये जो आंसर है इसका आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। बी का मतलब यानी कि फर्स्ट गलत है, यहाँ पर इंडिजिनस नहीं है। अभी आप लोग को बताया ये कहां कहां से निकाल कर लाया गया है, तो अफगान, पर्शियन और अरब वर्ल्ड से यहाँ पर निकाल कर इसको लाया गया है। तो ये ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन जाते हैं, पर्टिकुलर इसके बारे में पूछ लेंगे या फिर आप लोगों से और कई सारी चीजें मिक्स कर कर पूछ लेंगे। तो टॉपिक अगर तैयार हो गया तो भाई साहब क्वेश्चन सामने वाला कैसे भी पूछता रहे, अब आप लोगों ने कमर कस लिए कि भाई साहब आते उसको बेसिकली धोबी पछाड़ मारना है क्वेश्चन को, ठीक है। तो इस तरीके से तैयार कीजिए। जब कोई चीज ऐसी रहती है काफी लंबे समय से न्यूज में रहती है, क्वेश्चन बनने के चांसेस बन जाते हैं। संगीत कलानिधि अवार्ड के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है और बोला यह जा रहा है कि यहाँ पर संगीत कलानिधि अवार्ड जो है वो बेसिकली किस म्यूजिक अकेडमी के द्वारा दिए जाते हैं। पहला बोला गया मद्रास बेसिकली म्यूजिक अकेडमी यानी कि मद्रास संगीत academy, Bombay music academy, Delhi music academy या फिर कलकत्ता म्यूजिक अकेडमी। तो यहाँ पर आप लोग इसको बताइए सही आंसर क्या है। डिटेल में बताता हूँ क्योंकि रिसेंटली अभी अवार्ड भी दिए गए हैं तो क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है, तब तक आप लोग अटेम्प्ट कीजिए।
आंसर सही क्या है यहाँ पर? तो वो है ए। ए है यहाँ पर कि किसके द्वारा? मद्रास म्यूजिक एकेडमी के द्वारा दिया जाता है, अनाउंस किया जाता है संगीत कलानिधि अवार्ड। और अब की बार जो ये अवार्ड अनाउंस किया गया दो हज़ार बीस, इक्कीस और बाईस, तीन साल के लिए अवार्ड ये अनाउंस किया गया। पेंडेमिक यानी कि कोविड नाइन्टीन की वजह से यहाँ पर ये अनाउंस, ये अवार्ड जो था वो अनाउंस यहाँ पर नहीं किया गया था। तो अभी यहाँ पर दो हज़ार बीस के लिए, दो हज़ार इक्कीस के लिए और दो हज़ार बाईस के लिए यहाँ पर अलग अलग पर्सनैलिटीज को ये अवार्ड दिया गया है। अगर बात करें दो हज़ार बाईस के लिए, दो हज़ार सॉरी बीस के लिए, तो यहाँ पर जो एक तरीके से इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है उनका नाम है यहाँ पर बेसिकली नवेली आर संत गोपालन, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा दो हज़ार बीस के लिए। दो हज़ार इक्कीस के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो यहाँ पर इनका नाम है त्रिपुर जो बेसिकली भक्त सलम, ठीक है, तो भक्त वत्सलम, तो यहाँ पर दो हज़ार इक्कीस के लिए इनको दिया गया है। और दो हज़ार बाईस के लिए दो इंसानों को दिया गया है यहाँ पर, दो इंसान जो कि एक जोड़ी है यहाँ पर, लालगुड़ी जे आर कृष्णन और विजय लक्ष्मी, तो ये इनको दो पर्सनैलिटी को दिया गया है और मद्रास म्यूजिक एकेडमी के द्वारा यहाँ पर ये दिया जाता है। तो क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछ लिया जाए आप लोगों से तो कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन अक्सर बन जाते हैं, खासकर ये आर्ट एंड कल्चर वाले पोर्शन से आप लोगों से पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन है, याद रखिएगा। जगन्नाथपुरी टेम्पल काफी ज्यादा अभी रिसेंटली न्यूज में था, तो आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है और ये द्वार जो है वो मैच करने के लिए आ सकते हैं कि ईस्टर्न, वेस्टर्न, नॉर्थर्न और सदर्न चार द्वार हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण में, इनके नाम आप लोगों से मैच करने के लिए आ सकते हैं। तो ईस्टर्न साइड में बोला गया यहाँ पर अश्व द्वार है, ठीक है, अश्व यानी कि घोड़ा, सिंह द्वार आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर वेस्टर्न साइड में। इसी के साथ में व्याघ्र, व्याघ्र मतलब टाइगर, टाइगर द्वार आप लोगों को देखने को मिलेगा बेसिकली नॉर्दर्न साइड में, और सदर्न साइड में आप लोगों को यहाँ पर हस्त द्वार यानी कि हाथी द्वार आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आप लोगों से पूछे तो सही आंसर आप लोग क्या दोगे, तो इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होना चाहिए। तो ए में बोला गया है यहाँ पर वन, ए में बोला गया है वन का ए, टू का बी, थ्री का सी, फोर का डी। स्टेट पीसीएस के अंदर आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वीडियो को बेसिकली पॉज कर कर आप लोग इसको आंसर दीजिए, फिर मैं आप लोगों को आंसर बताता हूँ, ठीक है। तो आंसर क्या है? आंसर यहाँ पर इसका सी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में याद रखिएगा ट्वेल्थ सेंचुरी में यहाँ पर, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर बात करें तो ये क्वेश्चन आप लोगों से ऐसे कई बार एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। डायरेक्टली आप लोगों से किसके द्वारा यहाँ पर ये बनाया गया, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो जगन्नाथपुरी टेम्पल जो है ये एक तरीके से विष्णु के फॉलोवर का है, काफी इंपॉर्टेंट टेम्पल है यहाँ पर। ये जो टेम्पल है बारहवीं सेंचुरी में यहाँ पर बनाया गया था और किंग, इनका नाम है यहाँ पर अनंत वर्मन, अनंत वर्मन चंडो गंगा जो देव है, जो एक डायनेस्टी, जो गंगा डायनेस्टी से बिलोंग थे, इनके द्वारा ये बनाया गया, ठीक है। यहाँ पर यमनिका तीर्था भी बोलते हैं, यहाँ पर ये माना जाता है कि पावर ऑफ यम यानी कि जो मृत्यु के देवता हैं उनकी पावर खत्म हो जाती है यहाँ पर आकर, तो ये माना जाता है। टेम्पल को व्हाइट पगोडा भी यहाँ पर बोला जाता है और ये पार्ट है चार धाम जो पिलग्रिमेज है यहाँ पर, बद्रीनाथ, द्वारिका, पुरी, रामेश्वरम। तो पुरी के अंदर जो जगन्नाथ टेम्पल है वो चार धाम का पार्ट है, आप लोगों को ये देखने को मिलेगा। चार गेट होते हैं यहाँ पर। ईस्टर्न साइड में सिंह द्वार आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी कि शेर का द्वार हो गया। इसी के साथ में यहाँ पर लोयन हो गया। सदर्न साइड में अश्व द्वार यानी कि घोड़े का द्वार हो गया। वेस्टर्न साइड में व्याघ यानी कि टाइगर द्वार हो गया। नॉर्दर्न साइड में हस्त यानी कि हाथी दीवार हो गया। तो ये अलग अलग साइड में अलग अलग स्ट्रक्चर के द्वार आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो यहां से भी क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकता है। तो चारों के चारों द्वार जो है वो मैंने आप लोगों को यहां पर बताए, तो कोई भी कंफ्यूजन माइंड में आप लोग इसको लेकर नहीं होना चाहिए।
वैसे तो आसान क्वेश्चन लगेगा क्योंकि सारी बातें बता दी है, फिर भी प्रैक्टिस करके एक बार देख लो कि क्वेश्चन आप लोग गलत नहीं करें एग्जाम में। जगन्नाथ टेम्पल के बारे में और अभी रिसेंटली न्यूज में था, मैंने बोला इंपॉर्टेंट है यहाँ पर बेसिकली वैष्णवाइट्स यानी कि जो भी यहाँ पर वैष्णु यानी कि एक तरीके से विष्णु जी के जो भी यहाँ पर बेसिकली फॉलोवर हैं उनके लिए यहाँ पर ये डेडिकेटेड है। कंस्ट्रक्शन किया गया था यहाँ पर इलेवंथ सेंचुरी में यहाँ पर बाई जो किंग का नाम आप लोगों के सामने यहाँ पर जिनको बोला जाता है बेसिकली जो पूरा नाम अगर बात करें इनका तो अनंत वर्मन बेसिकली चंडोगंगा देव, ठीक है। तो यहाँ पर गंगा डायनेस्टी से कनेक्टेड थे और यमनी का तीर्थ है यहाँ पर बेसिकली इसको बोला जाता है क्योंकि यम की सारी पावर जो है वो यहाँ पर आकर खत्म हो जाती है। तो आंसर सही क्या होगा? ए में बोला गया है वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबव। तो सही आंसर क्या है? A B C F D. तो सही आंसर अभी मैंने आप लोगों को बताया कि इलेवंथ सेंचुरी नहीं है यहाँ पर, ये ट्वेल्थ सेंचुरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। यही बातें मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई है सारी। तो ट्वेल्थ सेंचुरी का है, बाकी ये सारी बातें एक एक आप लोगों को बता दिए। तो आंसर यहाँ पर सी हो गया, यानी कि सेकंड स्टेटमेंट गलत होगी। आधी गलत स्टेटमेंट है, आधी सही स्टेटमेंट है। ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से बन जाते हैं एग्जाम में, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ पर बात की जा रही है 2018 में क्वेश्चन पूछा गया और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का जो कन्वेंशन है 138 और 182 उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों से बन गया। तो बोला जा रहा है किससे रिलेटेड है यहाँ पर ये, तो चाइल्ड लेबर से, adoption of the agriculture practice, global climate change को ध्यान में रखते हुए, फूड प्राइस को रेगुलेट करना, फूड सिक्योरिटी के बारे में सोचना और जेंडर प्रायोरिटी पर फोकस देना एट वर्क प्लेस। तो सही आंसर क्या है यहाँ पर? तो क्वेश्चन के पॉइंट जो आप लोग ऐसे बनाए जाएंगे कि आप लोग कंफ्यूज आ जाओगे। अगर ऐसी स्टेटमेंट के बारे में आप लोगों को नहीं पता है तो बेसिकली ऐसे क्वेश्चन को फालतू में तुक्के मारने वाली कोई बात नहीं होती है। अगर आप लोग एक सेफ जोन में है तो ऐसे क्वेश्चन के बारे में पता है तो ही अटेम्प्ट करना है, वरना स्किप कर दिया करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर जो आप लोगों को देखने को मिलेगा वो है ए, यानी कि चाइल्ड लेबर। कई सारे कन्वेंशन है यहाँ पर, जैसे C twenty nine, C eighty seven, C ninety eight, C hundred, C one zero five, C one one one, C thirty eight minimum age convention, ठीक है। तो मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, यानी कि बच्चों को यहाँ पर लेकर नहीं आना है, ठीक है। इसी के साथ में worst form of the child labour किस तरीके से है उसको रोकना है, तो ये सी वन एट्टी टू आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। फोर्स लेबर को भी यहाँ पर हटाना है तो 105 में यहाँ पर आता है। डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है, यहाँ पर आ जाएगा। इक्वल जो रेम्यूनरेशन देना है, यानी कि जो इंसान अगर काम कर रहा है चाहे वो मेल है फीमेल है, उसको इक्वल आप लोगों को बेसिकली यहाँ पर पैसे देने हैं, ठीक है। एक तरीके से कलेक्टिव बार्गेनिंग के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन की बात की जा रही है, अपने अधिकार ले सकते हैं, और फोर्स लेबर के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो ये अलग अलग कन्वेंशन है, इसको थोड़ा सा याद रखना। इसके बारे में तो क्वेश्चन भी आप लोगों से डायरेक्ट एग्जाम में पूछा सकते हैं। अगर आप लोग EPFO की तैयारी कर रहे हैं या फिर assistant provident fund commissioner APFC की तैयारी आप लोग कर रहे हैं तो वहां पर भी आप लोगों से क्वेश्चन बन सकते हैं और ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। लेबर लॉज से रिलेटेड आप लोगों के क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, UPSC ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुकी है तो आगे भी रिपीटेड क्वेश्चन आ सकते हैं अलग तरीके से।
क्वेश्चन है यहाँ पर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बोला गया, स्टेब्लिश की गई थी यहाँ पर स्टार्टिंग में, यहाँ पर बेसिकली लीग ऑफ नेशन के टाइम पर, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम पर स्टेब्लिश की गई। फिर आगे चलकर ट्रीटी ऑफ जो वर्साई थी वो 1919 में हुई। फर्स्ट ये एक स्पेशलाइज एजेंसी बनी यूनाइटेड नेशन के अंदर 1946 में। सही आंसर यहाँ पर क्या है ये आप लोगों को बताना है। ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री और डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबव। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, सही आंसर आप लोग यहाँ पर इसका डी देखने को मिलेगा। यानी कि सारी की सारी स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही है अगर इसके बारे में बातें की जाए तो। ये जो थी फर्स्ट ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो यहाँ पर बनाई गई एक तरीके से बेसिकली कब पर, यहाँ पर जब यूएन बनाया गया। क्यों? क्योंकि ये पहले जो यूएन से पहले था क्या था, लीग ऑफ नेशन। जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट खत्म हुआ यहाँ पर तो ये लीग ऑफ नेशन बनाया गया। आप लोगों को पता है यहाँ पर जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, जब वर्ल्ड वॉर बेसिकली खत्म हुआ 1914 से लेके जो 1919 तक का, ठीक है, तो उस टाइम पर यहाँ पर ये इसके चलते यहाँ पर ये ट्रीटी ऑफ वारसाई आई और यहाँ पर ये लीग ऑफ नेशन स्टेब्लिश किया गया, तो उसके थ्रू यहाँ पर ये बनाया गया। पर लेकिन यहाँ पर काम नहीं चला और फिर वर्ल्ड वॉर सेकंड भी हो गया, ठीक है। वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद में फिर यहाँ पर ये यूएन बनाया गया, तो उसके हिसाब से काम चला। और ये आईएलओ ऐसी एक ओनली ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें गवर्नमेंट, एम्प्लॉयर यानी कि जॉब देने वाला और जॉब करने वाला सब मिलकर काम करते हैं। जनेवा में हेडक्वार्टर है और इसी के साथ में यहाँ पर world economic and social outlook report और ग्लोबल वेज रिपोर्ट जो है वो इसी के द्वारा पब्लिश की जाती है। तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, कई बार क्वेश्चन भी आप लोगों से बन जाते हैं, ठीक है। यहां पर क्या छुपा हुआ है आप लोगों के माइंड में ये आ रहा होगा, <laughs> कुछ नहीं छुपा हुआ है, अभी आप लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा उसके बाद में आप लोगों को पता चलेगा। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल पीस प्राइज दिया गया, तो किस ईयर में इसको नोबेल पीस प्राइज दिया गया वो वहां पे छुपा होता क्योंकि नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो 1968 में, 1969 में, 1970 में, 1971 में। तो सही आंसर क्या है, A B C F D, ये आप लोग को बताना है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या वो है 1969, तो ये छुपा होता वहां पर, ठीक है। तो यहाँ पर इसको नोबेल पीस प्राइज भी दिया गया सोसाइटी के लिए काम करने के लिए, तो इसके रिलेटेड क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकते हैं, तो इस तरीके से डाउट नहीं होना चाहिए। तो आंसर यहाँ पर आप लोगों का बी हो गया। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से अक्सर पूछे जाते हैं, तो कोई भी डाउट हो तो उसको क्लियर कर कर ही आप लोगों को आगे बढ़ना है। एक और क्वेश्चन आप लोगों के प्रैक्टिस करने के लिए, अभी जो मैंने सारी बातें आप लोगों को बताई है वो प्रैक्टिस हो जाएगी। C ninety eight, C one one one, इसी के साथ में सी वन थर्टी एट और सी वन एटी टू। इसके बारे में अगर कोई आप लोगों से पूछे तो सही मैच यहाँ पर क्या होगा। ए में बोला गया वन टू थ्री, बी बोला गया टू थ्री फोर, सी बोला गया वन थ्री फोर, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव. तो सही आंसर क्या है यहाँ पर, तो सही आंसर यहाँ पर इसका बी, यानी कि ये सारी चीजें आप लोग मैच कर कर एक बार देख लेना। और फिर से बोल रहा हूँ इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस जरूर देना, एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए तो ये ना लगे कि यार पढ़ा नहीं है, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ओके। कुतुब मीनार जो है वो काफी ज्यादा न्यूज में है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकता है, तो इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लेते हैं। बात की जा रही है five storey red stone tower है यहाँ पर, ये जो इसकी फर्स्ट स्टेटमेंट है। दूसरा बोला गया कि ये जो है बेसिकली इसलिए बनाई गई थी क्योंकि जो यहाँ पर जो मुस्लिम रूलर आए थे उनके द्वारा राजपूतों को हराया गया था और उसके बाद में यहाँ पर इनके द्वारा रूल करना स्टार्ट किया गया।
कंस्ट्रक्शन जो था वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्टार्ट किया और फिनिश की थी इल्तुतमिश ने, ये बोला गया है। सही आंसर क्या है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबो। तो सही आंसर क्या है अगर कोई आप लोगों से पूछे तो सही आंसर यहाँ पर डी बिल्कुल सही है, यहाँ पर सारी की सारी की सारी स्टेटमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनानी स्टार्ट की गई थी यहाँ पर, और फिर इल्तुतमिश के द्वारा यहाँ पर ये कंप्लीट की गई। और आगे चल के मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, इनके द्वारा इसको बेसिकली मरम्मत भी कराई गई, लंबे समय तक चलती रहती है ना। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में बनाया गया इसको 1993 में, और ये लगभग बहत्तर मीटर की आप लोगों को इसकी ऊंचाई देखने को मिलेगी। एक मॉस्क जिसका नाम है यहाँ पर कुव्वत उल इस्लाम मॉस्क, तो यहाँ पर इस मॉस्क में सबको नमाज पढ़ने जाना होता था, तो कुतुब मीनार इसलिए बनाई गई थी कि उस पर चढ़कर आवाज लगाई जा सके, आओ भाई साहब नमाज पढ़ लेते हैं साहब, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर आप लोगों को यहाँ पर इसका देखने को मिलेगा, ये याद रखिएगा। ये एक और क्वेश्चन बन जाएगा, हालांकि अभी बता दिया मैंने आप लोगों को कि यहाँ पर कुतुब मीनार को यहाँ पर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट कब बनाया गया, तो आप लोगों को यहाँ पर बताया 1993 में। तो ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से कई बार पूछ लिए जाते हैं, तो या फिर स्टेटमेंट देकर आप लोगों से लिए क्वेश्चन बन जाते हैं। तो अगर कंफ्यूजन नहीं होगा तो अच्छे से आप लोग आंसर दे पाओगे। तो इस तरीके से तैयारी करनी है, ठीक है। एक रिसेंटली अभी काफी ज्यादा न्यूज में यहाँ पर यह है मानगढ़ मैसाकर। तो मानगढ़ मैसाकर जो है बिफोर जलियांवाला बाग मैसाकर या आफ्टर 1857 रिवोल्ट, आफ्टर जलियांवाला बाग, या फिर बोथ ए एंड बी। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है, इसके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों से भी डिस्कस करूंगा। तो आंसर है यहाँ पर क्या, आंसर यहाँ पर डी। क्या है बेसिकली जान लेते हैं। मानगढ़ मैसाकर को यहाँ पर आदिवासी का जलियांवाला बाग भी बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से आप लोगों को पता है जलियांवाला बाग मैसाकर यहाँ पर थर्टीन अप्रैल 1999 में, सॉरी नाइनटीन, नाइनटीन नाइनटीन में ये आप लोगों को देखने को मिलता है 1919 में। तो यहाँ पर ये बल, लेकिन अगर बात करें जो मानगढ़ मैसाकर है यहाँ पर ये, ये छह साल पहले हुआ था जलियांवाला बाग से, यानी कि 1913 में यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिला था। पर लेकिन अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति से तो बाद में ही हुआ है, अगर आप लोग यहाँ पर टाइम देखोगे तो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति से बाद में हुआ है, पर लेकिन जो जलियांवाला बाग से पहले आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो भील जो जाति थी यहाँ पर, भील ट्राइबल कम्युनिटी थी यहाँ पर मानगढ़ हिल के पास में वो इकट्ठे हुए थे और वे अपना अलग एरिया की मांग कर रहे थे, तो उनके ऊपर यहाँ पर बेसिकली गोलियां बरसाई गई थी, ठीक है, अंग्रेजों के द्वारा। तो उस टाइम पर यहाँ पर ये दिक्कतें देखने को मिली थी। तो गुजरात और राजस्थान वाला एरिया था यहाँ पर बेसिकली यहाँ। तो गोविंद जो गुरुजी हैं उन वो इसको मीटिंग को लीड कर रहे थे, तो हजार से लेके 1500 ट्राइबल कम्युनिटी के जो लोग हैं उनकी यहाँ पर डेथ हो गई थी। तो ऐसा यहाँ पर ये मैसाकर देखने को मिला था, जिसकी वजह से यहाँ पर इसके बारे में कई बार बातें भी की जाती हैं कि ये पहला जलियांवाला बाग बेसिकली है, ऐसी ऐसी बातें इसके बारे में बोली जाती हैं। तो अंग्रेजों ने खूब नरसंहार किया हमारे लोगों के ऊपर, तो हम लोग जैसे तैसे यहाँ पर उभर कर आए और फिर हमारा संविधान बना और आज के डेट में चैन की सांस ले रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से हिस्ट्री में बन सकते हैं। और हिस्ट्री के बारे में देखिए क्वेश्चन बनना एक अलग बात है, आप लोगों को वैसे भी पढ़ना चाहिए। Being a citizen of India, भारतीय नागरिक होने के नाते आप लोगों को कुछ ना कुछ बेसिक जो है वो अपनी हिस्ट्री का पता होना चाहिए, ठीक है, ताकि कोई क्वेश्चन पूछे या ना पूछे पर आप लोगों को भी पता होना चाहिए बेसिक चीजें कि ये है हमारी हिस्ट्री के बारे में। ओके, तो ये थी कुछ बातें।
तो कैसा लगा ये डिस्कशन जरूर बताना, और इसकी पीडीएफ जो है वो मैं टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा। और यहाँ पर एक बड़ी ही प्यारी सी एक स्टोरी भी मैंने शेयर की थी, I hope कि आप लोगों ने इसको देखा होगा। तो टेलीग्राम पर आप लोगों को चीजें मिल जाती हैं और आंसर राइटिंग ग्रुप का पार्ट जरूर बने रहिए, यहाँ पर आप लोगों को आंसर राइटिंग करने को मिल जाता है। और बाकी जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है और यहाँ पर नोट्स वगैरह वो आप लोगों को यहाँ पर ही मिल जाते हैं। इंग्लिश के टोटल यहाँ पर 32 सेशन आप लोगों के हो चुके हैं। अगर बेसिक इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं तो इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, काफी ज्यादा फायदा आप लोग को देखने को मिलेगा। तो आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, तब तक के लिए बड़ों का नमस्ते, छोटों का प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।